आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। लोकसभा चुनावों को लेकर भाजपा और इंडी गठबंधन ने रैलियों का आयोजन शुरू कर दिया है। प्रधानमंत्री और वरिष्ठ भाजपा नेता NARENDRAMODI ने कहा है कि दक्षिण राज्यों में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के पक्ष में उत्साह है। तेलंगाना के जगतियाल में आज एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए श्री मोदी ने कहा कि भाजपा तेलंगाना के लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए वचनबद्ध है। प्रधानमंत्री ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी की शक्ति पॉइंट को अपमानित करने वाली उनकी टिप्पणी को लेकर आलोचना की है। उन्होंने कहा कि चंद्रयान तीन का लैंडर विक्रम जहां चंद्रमा की धरती पर उतरा, उस स्थान का नाम शिव शक्ति पॉइंट दिया गया है। श्री मोदी आज कर्नाटक के शिवमोगा में जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने वास्तविक मुद्दों से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए केंद्र सरकार पर निशाना साधा। श्री गांधी ने कहा कि उन्हें चुनौतीपूर्ण भारत जोड़ो यात्रा करनी पड़ी क्योंकि बेरोजगारी, हिंसा, नफरत, महंगाई, किसानों के मुद्दे, अग्निवीर मुद्दों जैसे देश को बीमार करने वाले वास्तविक मुद्दों को मीडिया द्वारा नजरअंदाज किया जा रहा था। राहुल गांधी मुंबई के शिवाजी पार्क में INDIA गठबंधन की एक रैली को संबोधित कर रहे थे। चुनाव आयोग ने आचार संहिता के प्रभावी कार्यान्वयन के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। कैबिनेट सचिव, राज्यों के मुख्य सचिव और मुख्य निर्वाचन अधिकारियों से निर्वाचन आयोग ने कहा है कि वॉल पेंटिंग, पोस्टर, पर्चे और इस तरह की सभी सामग्री को हटा लिया जाए। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पर सरकार की उपलब्धियों की जानकारी देने वाले विज्ञापनों की अनुमति नहीं होगी। निर्देशों में यह भी कहा गया है कि मुख्य निर्वाचन अधिकारी और जिला चुनाव अधिकारी किसी भी राजनीतिक कार्यक्रम के चित्र राज्य सरकार के विभागों की वेबसाइट से तुरंत हटाएंगे। तीन दिवसीय स्टार्टअप महाकुंभ आज से नईदिल्ली के भारत मंडपम में शुरू हो गया है। यह कार्यक्रम 20 मार्च तक चलेगा। इस आयोजन में विभिन्न स्टार्टअप्स के अलग अलग पवेलियन बनाए गए हैं। इनमें AI, B to B, agritech, deep tech, climate tech, gaming, e sports, fintech जैसे अनेक विशेष पवेलियन शामिल हैं। इस महाकुंभ का उद्देश्य पूंजीपतियों और निवेशकों को भारतीय व्यापार के साथ जोड़ना है। उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग डीपीआईआईटी के सचिव राजेश कुमार सिंह ने कहा कि भारत तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप तंत्र का देश है। इस महाकुंभ में 2000 से अधिक स्टार्टअप, हजारों निवेशक, तीस हजार भावी उद्यमी और विश्व स्तरीय प्रतिनिधिमंडल के भाग लेने की उम्मीद है। राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एनटीए केंद्रीय विश्वविद्यालयों में स्नातक पाठ्यक्रमों की प्रवेश परीक्षा पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार 15 मई से 31 मई के बीच आयोजित कराएगी। आयोग के अध्यक्ष एम जगदीश कुमार ने कहा है कि आवेदन की अंतिम तिथि 26 मार्च है। इसके बाद पंजीकृत छात्रों की संख्या और उनकी भौगोलिक स्थिति की जानकारी मिल सकेगी।
बात मौसम की। प्रदेश में मौसम ने एक बार फिर करवट ली है। पिछले 24 घंटों के दौरान कुछ जिलों में बारिश हुई और कहीं कहीं ओले भी गिरे हैं, जिससे पिछले कुछ दिनों से हो रही तापमान में बढ़ोतरी थम गई है। मौसम विभाग ने आज भी ओलावृष्टि और बिजली गिरने को लेकर अनूपपुर, डिंडोरी, पांढुर्णा, सिवनी, मंडला और बालाघाट जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। साथ ही हल्की वर्षा और तेज हवाओं के लिए रायसेन, बैतूल, जबलपुर, सागर सहित दस जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। विदिशा, बैतूल, उमरिया जिलों में कहीं कहीं बारिश हो सकती है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। छिंदवाड़ा में नवागत नगर निगम कमिश्नर चंद्रप्रकाश राय ने आयुक्त पद का प्रभार ग्रहण कर लिया है। गौरतलब है कि जनवरी में तात्कालिक कमिश्नर राहुल सिंह के स्थानांतरण के बाद से ही ये पद खाली था। गुना जिले के कलेक्टर डॉक्टर सत्येंद्र सिंह ने कलेक्ट्रेट सभागार में आयोजित साप्ताहिक समय सीमा बैठक में लंबित पत्रों की बिंदुवार समीक्षा कर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। रेलवे द्वारा होली के त्यौहार पर लोगों की सुविधा के लिए रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से पांच होली स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही हैं। आगरमालवा कोतवाली पुलिस ने कल अपराधों पर अंकुश लगाने और आचार संहिता के नियमों का पालन करने के उद्देश्य से शहर में फ्लैग मार्च निकाला। इंदौर जिले के शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों को जल अभावग्रस्त क्षेत्र घोषित किया गया है। जिले में नलकूप खनन पर तीस जून तक प्रतिबंध रहेगा। विदिशा जिले की समस्त स्वास्थ्य संस्थाओं में खसरा दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें जन जागरूकता रैली निकाली गई। और आगरमालवा के कॉटन प्रेस छावनी में आज से तीन दिनों तक राष्ट्रीय ज्योतिष सम्मेलन और गीता रामायण प्रवचन का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें देश के कई ज्योतिषाचार्य और विद्वान शामिल होंगे। इस बुलेटिन में इतना ही। अनुमति दीजिए। नमस्कार।